स्कूल जा रही एक नौवी की क्लास की छात्रा का एक सिर्फिरे ने मांग भर दिया और उसे जिद करने लगा कि स्कूल नहीं ससुराल चलो आप भी सुनकर हैरान हो रही होंगे पर ये सच है ये पूरा हैरान करने वाला मामला बिहार के कटिहार जिले का है जहाँ पर ये पूरा मामला बेहद चौकाने वाला हो गया है दर असल यहाँ पर नौवी क्लास में पढ़ने वाली एक छात्रा की सिर्फिरे ने मांग भर दी उसने चात्रा की मांग में सिंदूर भर दिया घटना के बाद चात्रा के परीजनों में आकरोश देखा जा रहा है आरोपी के खिलाफ थानी में शिकायत भी दर्ज कराई गई है पहले हम आपको पूरा मामला बताएंगे उससे पहले क्या कुछ चात्रा का और उसके परीजनों का कहना है और तमाम बाते आप पहले उनसे ही सुन लीजे अपना बच्ची को समयट लिए उसके बाद फिल एक दीन लर्का हम रागेट के सामने इसको बुला के गप कर रहा था हम बजार से आए दोनों को देखे दोनों को देखे तो दोनों को मार पीट किये लरका को बान के रखे थाना फोन किये थाना से बड़ा बड़ा अधिन के बाद हम राब ने के आ वांड बात चिपना कड़ें तो बॉंड मना के दिया लड़का उसके बाद आज घटना हुआ यहां ाज लगी के साथ अब दोकुद निकल के इसकूल जा रहे थी इसकूल जाने की करम में एक पढ़िया रस्ता है एक पढ़िया रस्ता से जा रही थी उलर का चुपके बैठल था जा किया चुपके बैठल था जुपके निकल के इसको शिंदूर डाल दे और इसको हाथ पगड़ के बोल रहा कि गारी रीजब करे रखे चलो तुम मेरे साथ उस पर इसको ऑली कि हम तुमस्ता जाएंगे तुम्हा कौन लगता है जो तु नियाय का जग हम नियाय का जग हम नियाय मांग रहा है अधे तोनी हम फाना है क्या था क्या था जोपके होँ ऊपए खरा था और आके जवर्ड डरम चंद कुन तरह जे ज़र्व मेरे साथ दर्म चंद्र कुमार फिटा के लिए समय अटार्पन च़ए आंधार आंग दर्ण यह दर्ण ऐसे दर्ण क्या नाम है और पीसके वाद का प इस बीच बता दे कि सुनसान सरक पर सरफिरा आदमी जिसका नाम धर्म चंदर कुमार है वो पहले से ही घात लगा कर बैठा हुआ था जैसे ही चातरा उस रास्ते पर पहुची तो उसने सुनसान जगह हुनी का फाइदा उठा कर उसको पकड़ कर जबरन मांग में सिंदू भड़ दिया इसके बाद आरोपी युवक चातरा को अपनी पतनी बता कर साथ घर चलने के लिए कहने लगा दर के मारी चातरा चीखने चिलाने लगी इस दौरान रास्ते से गुजर रहे रिष्टे में लगने वाले चातरा के मामा ने उसे देख लिया मामा को देख आरोपी बखा से फरार हो गया इस घटना से दो महीने पहले ये जो घटना घटी है इससे पहले भी एक बार ये सरफिरा आशिक इसी चातरा को परिशान कर रहा था इसके साथ छेड़ खानी करने की कोशिश भी कर रहा था पर वो इस घटना को अंजाम न दे सका इसको लेकर दोनों पक्षों में पंचायत भी हुई थी दोनों गाओं के लोगों की सहमती से आरोपी ने एक शपत पत्र भी लिखवाय गया था इसके बाद भी आरोपी का मन माना नहीं और उसने अब छात्रा की मांग में सिंदूर भड़ दिया है छात्रा अपने परीजनों के साथ अब पुलिस प्रशाशन के पास गोहार लगाने पहुची है और इस सर्फिरे के खिलाप न्याय मांगने की गोहार लगाई जा रही है